नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करेंगे एमपी बारहवीं बोर्ड परीक्षा इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र का पेपर है, हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जन में पेपर है और आंसर की आपको बताने वाला हूं। पेपर आ चुका है, अपने अपने जो भी छात्र यहाँ पे हैं अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। तो बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन, सही विकल्प चुनकर यहाँ पे आपको बताना होगा कि कौन से यहाँ पे इसमें आंसर आने वाला है। अवसर लागत है, तो अवसर लागत है, इसका राइट आंसर होगा स ऑप्शन क्या होगा दोस्तों, राइट होगा, यानी कि अगले श्रेष्ठ विकल्प त्याग की लागत। दूसरा क्वेश्चन आता है गैर कर राजस्व है, दूसरा क्वेश्चन में आएगा लाभांश, यानी कि स ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। तीसरा क्वेश्चन आता है किन्स के सिद्धांत का संबंध है, तो किन्स के सिद्धांत का संबंध क्या है, प्रभावपूर्ण मांग, यानी कि ए ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर रहने वाला ए ऑप्शन। नेक्स्ट आता है बजट रेखा की प्रवणता यानी कि ढाल है, तो इसमें आएगा ए ऑप्शन इसका दोस्तों क्या होगा, राइट आंसर रहने वाला है। भारत में एक रुपए का नोट निर्गमित करता है, यानी कि कौन करता है यहाँ पे, जारी करता है वित्त मंत्रालय, ठीक है, यानी कि स ऑप्शन इसका क्या होगा, राइट आंसर रहने वाला है, वित्त मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कौन सी लागत शून्य नहीं हो सकती है, तो कौन सी लागत शून्य नहीं हो सकती है, स्थिर लागत। स्थिर लागत कौन सा ऑप्शन में है यहाँ पे, बी ऑप्शन राइट आंसर होने वाला है। उसके बाद में आता है व्यष्टि अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र संबंधित है, तो इस क्वेश्चन में आएगा व्यक्तिगत मात्राओं से, यानी कि ए ऑप्शन इसका क्या होगा दोस्तों, राइट आंसर रहने वाला है। इंग्लिश में भी दोस्तों सेम ही आंसर रहने वाले हैं, ठीक है, सेम ही आंसर रहेंगे। जो पहला क्वेश्चन में से ऑप्शन आने वाला है उसके सी ऑप्शन आएगा पहला क्वेश्चन में, दूसरे क्वेश्चन में सी ऑप्शन आएगा और उसके बाद में तीसरे क्वेश्चन में ए ऑप्शन आएगा, यानी कि ए ऑप्शन आएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है उसमें ए ऑप्शन आएगा। पांचवा नंबर क्वेश्चन है उसमें से ऑप्शन आने वाला है और सिक्स नंबर जो क्वेश्चन है उसके अंदर बी ऑप्शन यानी कि बी ऑप्शन आने वाला है और सेवन जो क्वेश्चन है उसके अंदर ए ऑप्शन आने वाला है, ठीक है। उसके बाद में आता है रिक्त स्थानों की क्या करनी है दोस्तों, यहाँ पे पूर्ति करनी है। तो पहला क्वेश्चन में क्या पूछा है, जीएसटी की मानक दर है, तो जीएसटी की जो मानक दर है वो कितनी है ये सभी को पता है, अट्ठारह परसेंट, ठीक है। कितनी दर है, अट्ठारह परसेंट। उत्पादन के साधन होते हैं, क्या होता है उत्पादन के साधन, कितने साधन होते हैं उत्पादन के, पांच होते हैं, पांच साधन होते हैं, ये लिखना था। नेक्स्ट आता है पूर्ण प्रतियोगिता में विक्रेता वस्तुएं बेचता है, समरूप, ठीक है, समरूप इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद में आता है कीमत उच्चावचन वाली प्रक्रिया है, यानी कि मुद्रा स्फीति, मुद्रा स्फीति। उसके बाद में राष्ट्रीय आय की गणना होती है एक वर्ष, ठीक है। नेक्स्ट आता है एम वन और एम टू मुद्रा कहलाती है संकीर्णन, संकीर्णन कहलाती है। उसके बाद में दोस्तों आपके सामने जो इंग्लिश के ऑप्शन है सेम ही आंसर क्या रहने वाले हैं यहाँ पे दोनों, यानी कि इंग्लिश के और हिंदी के दोनों के सेम आंसर रहेंगे। हिंदी वालों को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं। उसके बाद में आता है यहाँ पे सत्य और असत्य पूछा है। तो पहले क्वेश्चन की हम बात करते हैं। पहले में है निवेश को भौतिक पूंजी स्टॉक भी कहते हैं, तो ये क्या है दोस्तों यहाँ पे सत्य है, यानी कि राइट है, ये सही है। विदेशी विनिमय दर की फॉरेक्स फॉरेक्स दर भी कहते हैं, ये भी क्या है दोस्तों सत्य है। गिफिन वस्तुओं पर भी मांग का नियम लागू होता है, ये क्या है यहाँ पे गलत है। उसके बाद में स्थिर लागत को पूरक लागत भी कहा जाता है, तो ये भी क्या है दोस्तों यहाँ पे गलत है। और परिवर्तनशील लागत शून्य हो सकती है, बिल्कुल राइट हो सकती है। पूर्ण प्रतिस्पर्धा में बड़ी संख्या में क्रेता विक्रेता क्रेता विक्रेता होते हैं, ये क्या है दोस्तों आपका सही है, यानी कि सत्य है। लास्ट क्वेश्चन है पूर्ण रोजगार का अस्य शून्य बेरोजगारी होती है, ये क्या है दोस्तों गलत है, यानी कि तीसरे का लास्ट क्वेश्चन था ये। उसके बाद में यहाँ पे हिंदी यानी कि इंग्लिश में दे रखे हैं ट्रू और फॉल्स, तो पहला क्या होने वाला है ट्रू रहेगा, दूसरा ट्रू, तीसरा फॉल्स, चौथा फॉल्स और पांचवा ट्रू, छठा ट्रू, सातवां फॉल्स। उसके बाद में आता है नेक्स्ट जोड़ी आती है यहाँ पे चार चार क्वेश्चन जो दे रखा है उसमें आपको क्या करना होगा, सही जोड़े का जो मिलान है वो करना होगा। प्रवाह है तो प्रवाह का जो आंसर है वो क्या आने वाला है यहाँ पे प्रवाह है, प्रवाह का आंसर जो दूसरा क्वेश्चन आता है जैसे हम बात करते हैं एमपी से, तो दूसरे में आएगा सी ऑप्शन, पहले इसको मिलान कर लेते हैं, दूसरे में सी ऑप्शन आएगा और तीसरे में आएगा बी ऑप्शन, तीसरे में बी ऑप्शन होगा, यानी कि निम्न स्तरीय वस्तु क्या होते हैं मोटे अनाज होते हैं। एमपीएस का मतलब होगा one minus APS APC. और स्टॉक यानी कि चार नंबर है उसमें आएगा ई ऑप्शन, स्टॉक का मतलब होगा सी बटा वाई। बजट रेखा की प्रवणता पांचवा नंबर जो क्वेश्चन है छठे क्वेश्चन में आएगा डी ऑप्शन, ठीक है, छठे में आएगा डी ऑप्शन। अब यहाँ पे बात करते हैं, ये क्वेश्चन बच गई आपकी बजट रेखा की प्रवणता बच गई और एक क्वेश्चन यहाँ पे बच गया प्रवाह है, ठीक है। तो निश्चित समय में प्रवाह या समय अवधि होती है, बजट रेखा की प्रवणता कौन सी होती है ये आपको बताना होगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चन आप इसमें मिलान कर सकते हैं। उसके बाद में इंग्लिश में भी दे रखे हैं, सेम ही क्या रहेंगे दोस्तों इनका आंसर रहने वाले हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन आता है, उसमें पूछा है एक वाक्य में उत्तर देना होगा। तो पहला आता है त्रुटि और लोप किसे कहते हैं? किसी भौतिक राशि के वास्तविक मान व नए मान का अंतर त्रुटि कहलाता है, ठीक है। और उसके बाद में आता है न्यूनतम समर्थन मूल्य किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो इसमें आएगा न्यूनतम समर्थन मूल्य सरकार के द्वारा निर्धारित किया जाता है।
मुद्रा स्फीति किसे कहते हैं? एक अर्थव्यवस्था में वस्तुओं के मूल्य में होने वाली निरंतर वृद्धि को मुद्रा स्फीति कहा जाता है। नेक्स्ट आता है राष्ट्रीय आय गणना की विधियों के नाम लिखे। तो राष्ट्रीय आय की विधियों की गणना के नाम है उत्पादन गणना विधि हो गया, आय गणना विधि हो गया, व्यय गणना विधि हो गया। ठीक है, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति किसे कहते हैं? आय में परिवर्तन का वह भाग जो उपभोग किया जाता है उसे सीमांत उपभोग प्रवृत्ति कहा जाता है। नेक्स्ट आता है प्रत्याशित निवेश किसे कहते हैं? वह निवेश जो निवेशकर्ता को किसी विशिष्ट उद्देश्य के प्राप्ति के लिए आय तथा रोजगार के विभिन्न स्तरों पर करने की इच्छा रखता है। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे इंग्लिश में भी दो रखे हैं यहाँ पे, तो दोनों के आंसर सेम रहने वाले हैं, आप इंग्लिश वाले ट्रांसलेट कर सकते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन में पूछा है उच्चतम निर्धारित कीमत किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा देना होगा। तो यहाँ पे परिभाषा इसकी लिख सकते हैं आप, किसी वस्तु अथवा सेवा के सरकार द्वारा निर्धारित कीमत की ऊपरी सीमा को उच्चतम निर्धारित सीमा कहलाते हैं। यह कीमतें आवश्यक वस्तुओं पर लागू होती है। उसके बाद में यहाँ पे अथवा पूछा है आदर्श हाथ किसे कहते हैं, तो इसकी परिभाषा लिख सकते हैं, जब भी सभी व्यक्ति लेन देन के द्वारा अपनी अपनी लाभ के बारे में सोचते हैं तो आर्थिक संबंधों की प्रकृति अपने आप इस तरह बन जाती है जो सभी के हित में होती है, मतलब हक में होती है। ऐसी दशा में, ऐसी दशा को इसी प्रकृति का आदर्श हाथ कहा जाता है। ये आंसर हो गया अथवा का। नेक्स्ट आता है बाजार संतुलन कीमत किसे कहते हैं, तो दोस्तों इसकी परिभाषा आप लिख सकते हैं, संतुलन कीमत वह कीमत है जो मांग और पूर्ति की शक्तियों द्वारा उस बिंदु पर निर्धारित होती है जहां वस्तु की मांग तथा वस्तु की पूर्ति आपस में बराबर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे जो अथवा में दे रखा है श्रम का सीमांत संप्राप्ति उत्पाद किसे कहते हैं, तो इसका राइट आंसर आप लिख सकते हैं, श्रम का सीमांत संप्राप्ति व सीमांत उत्पादन के गुणनफल का श्रम का सीमांत संप्राप्ति उत्पाद कहलाता है। यह श्रम का श्रम की प्रत्येक अतिरिक्त इकाई के लिए फर्म के अतिरिक्त लाभ के बराबर होती है। उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे आठ नंबर क्वेश्चन, उपभोग वस्तु किसे कहते हैं, यानी कि आपको परिभाषा देना होगा उपभोग वस्तु किसे कहते हैं। तो इसका राइट आंसर आप लिखेंगे, वे अंतिम वस्तुएं जो प्रत्यक्ष रूप से उपभोक्ता की मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, उपभोक्ता द्वारा की यानी क्रय क्रय की गई वस्तुएं और सेवाएं उपभोक्ता वस्तु कहलाती है। उसके बाद में आता है पूंजीगत वस्तुएं किसे कहते हैं। दोस्तों इसकी परिभाषा आप लिखेंगे यहाँ पे, अंतिम वस्तुओं के रूप में पूंजीगत वस्तु उत्पादन की स्थिर परिस्थितियों यानी कि जो परिसंपत्तियों होती है, इन वस्तुओं का उत्पादन प्रक्रिया में बार बार कई वर्षों तक प्रयोग किया जाता है। जैसे हम बात करते हैं प्लांट हो सकता है, मशीनरी हो सकती है। पूंजीगत वस्तुएं वे वस्तुएं होती है जिसका उत्पादन की क्रिया कई वर्षों तक प्रयोग किया जाता है, जिनका मूल्य होता है यानी कि उच्च मूल्य होता है। प्लांट और मशीनरी हो गया इसका, ये आप इसमें लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है व्यवसायिक आय किसे कहते हैं, यानी कि इसकी क्या देनी है यहाँ पे परिभाषा देनी है। ये भी दो नंबर क्वेश्चन है, तो दोस्तों इसका आंसर यहाँ पे लिख सकते हैं। व्यक्तिगत आय, व्यक्तिगत आय से आशय है कि उस आय से है जो किसी देश में एक वर्ष की अवधि में व्यक्ति अथवा परिवार द्वारा वास्तविक रूप से प्राप्त होती है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है निवल राष्ट्रीय उत्पाद किसे कहते हैं। यहाँ पे जो अथवा है नौका, उसके अंदर पूछा है निवल, निवल राष्ट्रीय उत्पाद किसे कहते हैं, तो इसका आंसर लिखेंगे किसी अर्थव्यवस्था द्वारा उत्पादित उत्पादित अंतिम वस्तुएं और सेवाओं के अंतिम मौद्रिक मूल्य में विदेशों से प्राप्त आय को जोड़कर और गिरावट को घटाकर प्राप्त किया जाता है, उसे किसी देश की राष्ट्रीय आय होती है। ठीक है, उसके बाद में आता है S L R. S L R किसे कहते हैं, यानी कि इसकी परिभाषा देना होगा। दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा सा क्या यहाँ पे बड़ा है, तो सब इसका आंसर भी आपको बता देता हूँ, लिख लेना। यह है भारत में कार्यरत सभी बैंकों की सकल जमा का वह अनुपात है जिसे बैंकों को स्वयं के पास रखना पड़ता है, और इसके लिए यह जरूरी नहीं है कि नगद रूप में हो और यह गैर नगद भी हो सकता है। ठीक है, एसएलआर की मात्रा को आरबीआई निर्धारित करती है। एसएलआर को बैंक अपने पास तीन रूपों में रखा रख सकता है। जैसे हम बात करें नगद, सोना तथा गवर्नमेंट जो सिक्योरिटीज के रूप में, इस प्रकार बैंकों को एसआईआर पर लाभ देती है। यह सभी बैंकों के लिए लागू होता है और बैंकों द्वारा S L R S L R को मेंटेन नहीं रख करने पर आरबीआई उस पर जुर्माना लगाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा यहाँ पे अथवा के अंदर उच्च शक्तिशाली मुद्रा क्या है, यानी कि इसकी परिभाषा देना आपको आपको तो दोस्तों इसका आंसर आप लिख सकते हैं देश के मौद्रिक प्राधिकरण की संपूर्ण देयता, यानी कि भारत में आरबीआई और सरकार की देयता। जैसे हम बात करें फर्स्ट पॉइंट, सरल शब्दों में रिजर्व बैंक और सरकार द्वारा अर्थव्यवस्था में जो मुद्रित निर्मित की जाती है उसके जो तत्व है वो है यहाँ पे फर्स्ट तत्व मान सकते हैं जनता के पास करेंसी यानी कि नोट और सिक्के, बैंकों के पास नगद रिजर्व और उच्च शक्ति मुद्रा एच बराबर आप सूत्र लिख सकते हैं इसका, जनता के पास करेंसी प्लस नगद आरक्षित अनुपात प्लस अतिरिक्त रिजर्व। ठीक है, तो ये आप जितना आप इस तरीके से आप लिखेंगे ना दोस्तों तो आपको फुल नंबर यहाँ पे मिलने वाला है। पूरे क्वेश्चन की जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे हैं सभी के आंसर की बताऊंगा, ध्यान रखें लास्ट तक वीडियो को जरूर देखें और शेयर भी करें। उपभोग फलन किसे कहते हैं, यानी कि इसकी परिभाषा लिखना होगा।
उपभोग और आय के मध्य पाए जाने वाले फलात्मक यानी कि फलनात्मक संबंध, फलनात्मक संबंध को ही उपभोग फलन कहते हैं। उपभोग और आय के मध्य धनात्मक संबंध होता है, इसे ही कीन्स ने उपभोग, उपभोग का मनोवैज्ञानिक नियम और उपभोग का आधारभूत नियम कहा गया है। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट पूछा यहाँ पे समग्र मांग की दो घटक लिखे। तो समग्र मांग की जो दो घटक है उसके बारे में लिखना होगा इसके अंदर, ये भी दो नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है। तो दोस्तों इसका आंसर आप लिखेंगे, पहला लिखेंगे समग्र मांग के दो घटक होते हैं, पहला है उपभोग व्यय और दूसरा है विनिमय व्यय। तो पहले उपभोग व्यय की परिभाषा यानी कि उसका संक्षेप में वर्णन करेंगे। तो आप लिखेंगे उपभोग व्यय में केन्स के अनुसार कुल आय तथा कुल उपभोग व्यय में एक निश्चित संबंध होता है जिसमें उपभोग फलन कहते हैं। यह उपभोग फलन बताता है कि आय में वृद्धि के साथ उपभोग में भी वृद्धि होती है, परंतु उपभोग व्यय में वृद्धि आय में वृद्धि की अपेक्षाकृत कम होती है। विनिमय व्यय में लिखेंगे साधारण अर्थों में विनिमय से आवश्यक वर्तमान प्रभूतियों, शेयर, विद्यमान पूंजी या भूमि के खरीदने से होता है, किंतु अर्थशास्त्र में इसे विनिमय नहीं कहते हैं क्योंकि ऐसी खरीद से केवल विद्यमान जो परिसंपत्ति है उनका स्थानांतरण मात्र होता है। और अर्थशास्त्र में विनिमय की आशय की वास्तविक विनिमय से है जो नई मशीन, सड़क, फैक्ट्री, भवन आदि के रूप में होता है। ऐसे विनिमय से आय और रोजगार के सदर सदैव स्तर क्या बढ़ता है, यहाँ पे बढ़ता रहता है। नेक्स्ट आता है न्यूटन न्यून मांग के दो कारण पूछा है, न्यून मांग के दो कारण पूछा है। तो पहला कारण लिखेंगे आप बैंक दर की वृद्धि, दूसरा है सरकार द्वारा चलन मुद्रा पूर्ति में कमी करना। और उसके बाद में यहाँ पे आता है अध्याधिक, अध्याधिक मांग से क्या आशय है, तो अभिप्राय पूछा यहाँ पे, तो इसमें आप लिखेंगे आशय लिखेंगे पहले तो पूर्ण रोजगार के स्तर पर स्तर के लिए जितनी सामूहिक मांग की आवश्यकता होती है उससे अधिक जो मांग होती है उसे अत्यधिक अध्य अत्यधिक मांग कहते हैं, यानी कि अत्यधिक मांग कहते हैं। और कीन्स के अनुसार अत्यधिक मांग वह स्थिति है जब वर्तमान कीमतों पर वस्तुओं सेवाओं की कुल मांग उपलब्ध कुल पूर्ति में बढ़ जाती है। तो अत्यधिक जो मांग है उसके कारण लिख सकते हैं आप घाटे की घाटे की वित्त व्यवस्था, सरकार की नीति, बैंकों की साख नीति, नवीन तकनीकी। ठीक है, उसके बाद में आता है प्रभावपूर्ण मांग क्या है, इसकी परिभाषा देना है। दो दो नंबर के सारे क्वेश्चन है आपको आने चाहिए। तो इसमें आप लिखेंगे कीन्स के अनुसार अनुसार किसी अर्थव्यवस्था में रोजगार की कुल मात्रा कुल प्रभावपूर्ण मांग पर निर्भर करती है और प्रभावपूर्ण मांग आय स्तर पर कुल उपभोग व्यय तथा कुल विनिमय व्यय द्वारा प्रकट होती है। इस प्रकार प्रभावपूर्ण मांग का आशय देश या समाज कर उसकी संपूर्ण मांग से है, इसके पीछे क्रय शक्ति है। नेक्स्ट आता है सेटेरिस पारिबस की मान्यता किसे कहते हैं? यानी कि आप इसके पॉइंट लिख सकते हैं तीन पॉइंट। अन्य अन्य चीज़ों का, अन्य चीज़ों को स्थिर रखना हो गया, अन्य सभी चीज़ें समान रहती है, अन्य किसी और किसी अन्य चर में कोई परिवर्तन नहीं है। नेक्स्ट आता है चौदह नंबर क्वेश्चन आता है, बाजार व्यवस्था किसे कहते हैं? बाजार अर्थव्यवस्था की परिभाषा आप लिख सकते हैं। बाजार अर्थव्यवस्था एक स्वतंत्र अर्थव्यवस्था होती है जहां उत्पादों को यह निर्णय लेने की स्वतंत्रता होती है क्या, कैसे, किसके लिए उत्पादन किया जाए, बाजार में पूर्ति और मांग की शक्तियों पर निर्भर करता है। नेक्स्ट आता है यहाँ पे सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण किसे कहते हैं? तो इसमें लिखेंगे सकारात्मक आर्थिक विश्लेषण में क्रियाविधि किस प्रकार कार्य करती है, इसका विश्लेषण किया जाता है। नेक्स्ट आता है लाभ किसे कहते हैं, यानी कि प्रॉफिट। तो इसमें लिखेंगे यदि कोई वस्तु क्रय मूल्य से अधिक मूल्य में बेची जाती है उसे लाभ कहते हैं। लाभ बराबर विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य है। औसत उत्पादन, औसत उत्पाद किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा लिखना होगा। तो आप दोस्तों इसमें लिख सकते हैं परिवर्तनशील साधन के प्रति इकाई उत्पाद को औसत उत्पाद कहा जाता है। अब आते हैं दोस्तों यहाँ पे तीन तीन नंबर के क्वेश्चन आपके, कुल उप, उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता में तीन क्या लिखना होगा, संबंध लिखना होगा। तो जैसे हम बात करते हैं यहाँ पे पहला पॉइंट लिख सकते हैं, जब तक सीमांत उपभोक्ता धनात्मक होती है तो कुल उपभोक्ता भी बढ़ती रहती है, जब सीमांत उपभोक्ता घटती है तो कुल उपभोक्ता घटती रहती है, घटती दर से बढ़ती है, घटती दर से बढ़ती है, ठीक है। जब सीमांत उपभोक्ता शून्य होती है तब कुल उपभोक्ता अधिकतम अधिकतम होती है, जब सीमांत उपभोक्ता ऋणात्मक होती है तो कुल उपभोक्ता घटती जाती है। और उसके बाद में यहाँ पे जो अथवा में क्वेश्चन पूछा है, पूर्णतया लोचदार मांग और पूर्णतया बेलोचदार मांग की संक्षेप में समझाना होगा, यानी कि इसके बारे में आपको दोस्तों क्या करना होगा, यहाँ पे यहाँ पे इसको समझाना होगा। ये बड़ा क्वेश्चन है थोड़ा सा जो आपकी बुक्स में है। उसके बाद में सत्रह नंबर क्वेश्चन आता है, तालिका वाला जो तालिका दे रखी है उसको आपको समझाना होगा, ये भी तीन नंबर का है। और उसके बाद में नेक्स्ट आता है यहाँ पे लाभ अधिक अधिकतमीकरण की तीन शर्तें बताना होगा, ठीक है, यह तो हमें दे रखा है। तो आपकी इसकी जो तीन शर्तें हैं वो लिख सकते हैं, कीमत पी सीमांत लाभ लागत के बराबर हो, क्यों पर सीमांत लागत ह्रासमान से नहीं हो, और अल्पकाल में कीमत पी औसत परिवर्तनशील लागत से अधिक होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आता है अट्ठारह नंबर जो क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक को बैंक की किस भूमि भूमिका को अंतिम ऋणात्मक यानी कि जो ऋणदाता कहा जाता है?
तो इसकी जो परिभाषा है वो आपको देनी होगी। जब एक वाणिज्यिक बैंक वित्तीय संकट का सामना करता है तो अन्य स्रोतों से धन प्राप्त करने में विफल रहता है, तो केंद्रीय बैंक अंतिम उपाय की ऋणदाता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और उन्हें ऋण के रूप में वित्तीय सहायता प्रदान करता है। केंद्रीय बैंक की यह भूमिका वाणिज्यिक बैंक को दिवालिया होने से बचाती है। इस प्रकार केंद्रीय बैंक वाणिज्यिक बैंकों के गारंटर यानी कि गारंटर की भूमिका निभाता और अर्थव्यवस्था में एक स्वस्थ बैंकिंग प्रणाली रखता है। और इसके बाद में जो अथवा में है, यानी कि दोनों में से आपको दोस्तों यहाँ पे क्या करना होगा, एक क्वेश्चन हल करना होगा। इसका भी आंसर आप ढूंढ सकते हैं। स्थापना, स्थापन वस्तु और पूरक वस्तुओं में क्या है अंतर पूछा है। तो जैसे हम बात करें स्थापन जो वस्तु है, चाय, कॉफी, गुड़, शक्कर आदि होती है, और पूरक वस्तु होते हैं जैसे कार, पेट्रोल, पेन, स्याही। स्थापन्य वस्तु में लिख सकते हैं ऐसी वस्तुओं की मांग प्रतिस्पर्धात्मक होती है और पूरक जो वस्तु है ऐसे वस्तुओं की मांग संयुक्त होती है, ठीक है। और इसके अंदर अथवा में पूछा है किसी वस्तु की मांग को प्रभावित करने वाले तीन कारक नाम लिखेंगे। जैसे हम बात करें, एक पॉइंट पॉइंट बता देता हूँ आपको। वस्तु की कीमत लिखेंगे, उपभोक्ता की आय, धन का वितरण, इसमें आपको वर्णन करना होगा तीनों का। और बीस नंबर जो क्वेश्चन है उसके अंदर आपको अल्पकालीन औसत लागत अनुसूची निकालना होगा, ठीक है, कुल लागत और अल्पकालीन लागत की। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे किस प्रकार का क्वेश्चन दिया गया है। कुल परिवर्तित लागत और कुल स्थिर लागत में कोई चार अंतर बताने होंगे। और राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय में भेद लिखिए, चार नंबर क्वेश्चन है। घाटे के बजट के क्या अभिप्राय है, इसके प्रकारों का संक्षेप में व्याख्या कीजिए। बाईस नंबर क्वेश्चन आता है, व्यापार संतुलन और भुगतान संतुलन में चार अंतर, स्थिर विनिमय दर के दो गुण और दो दो संक्षेप में लिखे। तेईसवां क्वेश्चन है, एक वस्तु की मांग पर विचार करें, पाँच रुपये कीमत पर उस इस वस्तु की पंद्रह इकाइयों में की मांग है। मान लीजिए कि वस्तु की कीमत बढ़कर सात रुपये हो जाती है तो कीमत लोच की गणना करना होगा, ठीक है। और उसके बाद में आता है यहाँ पे जो मांग है, मांग के नियम की सचित्र व्याख्या करनी होगी। दोस्तों ये पेपर आपका क्या हो चुका है यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो अपने अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना और पेपर को रट लेना। जैसे मैंने आंसर बताए सारे के सारे आंसर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सटीक है और आपके एग्जाम में पेपर आने वाला है। तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर शेयर करें, लाइक करें और चैनल को विशेषकर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।